हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Kiran Vlogs and Gyan की बातें में। तो आज हम जानेंगे कि जो मनुष्य कौन से दो कार्य करता है जिसके ऊपर आई अकाल मृत्यु भी टल जाती है। तो दोस्तों चलिए आज की कहानी हम शुरू करते हैं। जो दोस्तों इसमें भगवान श्री कृष्ण ने बताया है कि मनुष्य अगर यह दो बातें समझ जाए तो उसके औलाद पर आई विपदा भी टल जाती है। एक बार की बात है कि भगवान श्री कृष्ण गोकुल में राज में भवन में विश्राम कर रहे थे, तभी वहाँ पर सत्यभामा पहुँच जाती है और सत्यभामा को देखकर भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे देवी, आइए, आपका स्वागत है। आज आपको किस प्रयोजन से आगमन हुआ है? तब सत्यभामा कहती है कि हे प्रभु, मेरे मन में एक प्रश्न उठ रहा था कि उसी को प्राप्त करने हेतु आई हूँ। तब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि देवी सत्यभामा, आपके मन में जो भी प्रश्न है आप निसंकोच होकर पूछिए, हम अवश्य आपके प्रश्नों का उत्तर देंगे। तब सत्यभामा कहती है कि हे प्रभु, वह कौन सी दो बातें हैं जो मनुष्य समझ जाए तो उसके औलाद पर आई मृत्यु भी टल सकती है। तब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि देवी, आपको एक मैं एक अत्यंत पवित्र कथा सुनाता हूँ जिसको सुनने के बाद आपके सभी प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। तब देवी सत्यभामा कहती है कि सुनाइए प्रभु, मैं ध्यान लगा करके आपकी कथा को सुनूंगी और पूरी समझूंगी भी। तो कह तो भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि चलिए अब कथा को आरंभ कर, करते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने सत्यभामा से कहते हैं कि बहुत प्राचीन काल की बात है, एक काशी नाम की प्रसिद्ध नगरी है जिसे महादेव की नगरी भी कहा जाता है और काशी को देवनागरी के रूप में भी पूजा जाता है। उस काशी की नगरी में देववर्मा नाम के राजा हुआ करते थे। राजा देववर्मा बहुत ही धर्मात्मा व्यक्ति थे। राजा देववर्मा की बड़ी ही पवित्रता और संस्कारी पत्नी थी जिसका नाम था गायत्री देवी। वह दोनों पति पत्नी भगवान भोले बाबा के बहुत बड़े भक्त थे। भगवान भोले बाबा की आराधना करने के लिए मंदिर में जाना उनका प्रतिदिन का काम था। राजा देववर्मा धर्मपूर्वक अपने राज्य का संचालन कर रहा था, तभी राजा के राज्य में कोई व्यक्ति दुखी नहीं था। समस्त जनता सुख और वैभव से संपन्न थी, चारों तरफ खुशियां की खुशियां थी। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि सत्यभामा इसी प्रकार धीरे धीरे कुछ समय बीत गया, परंतु आज तक राजा के यहाँ कोई संतान पैदा नहीं हुई। राजा की आयु ढल चुकी थी, आयु ढल चुकी थी, लेकिन उनके घर में अभी भी कोई बालक पैदा नहीं हुआ। एक दिन की बात है कि सुबह सुबह महाराज अपने नगर में एक प्रसिद्ध गति से निकल कर जा रहे थे। एक उधर एक झाड़ू वाली गली में झाड़ू लगा रही थी। तब स्त्री राजा को आते हुए देखी तो वह स्त्री अपने स्थान पर मुंह फेर कर खड़ी हो गई। उसका ऐसा व्यवहार देखकर राजा देववर्मा को अच्छा नहीं लगा। महाराज तो उस समय भगवान शिव जी की पूजा करने चाह जा रहे थे, इसलिए कुछ टोके नहीं। लेकिन जब वह अपने राज दरबार में आए तो उन्होंने एक सैनिक को बुलाया और बुला करके कहा कि उस झाड़ू लगाने वाली को बुला करके ले आओ, उसे मुझे कुछ बात करना है। झाड़ू लगाने वाली के के घर वह सैनिक चला जाता है जिसने महाराज को देख करके मुंह फेर लिया था। सैनिक कहा, तुम्हें राजा साहब ने दरबार में बुलाया है, वह कुछ बात करना चाहते हैं।
वह स्त्री अपने मन में विचार करने लगी कि महाराज का और बोलने लगी कि महाराज का आदेश है तो टाल तो टाल तो नहीं सकते हैं, इसलिए चलना पड़ेगा। लेकिन पुत्रहीन राजा और सोचने लगी कि पुत्रहीन राजा का मुंह देखना बहुत ही बुरा होगा। वह झाड़ू लगाने वाली उस सैनिक के साथ राजा के दरबार के लिए चल देती है और कुछ समय के बाद महाराज के दरबार में यह जाकर खड़ी हो जाती है और राजा को प्रणाम करती है। महाराज कहने लगे कि हे बहन, आप मुझे बताओ कि आज प्रातःकाल जब मैं भगवान शिव जी के मंदिर में पूजा करने के लिए जा रहा था तो तुमने अपना मुंह क्यों फेर लिया मुझे देख करके। तब वह महिला कहती है कि हे महाराज, आप भले ही मृत्युदंड दे दो तो भी मैं जो कोई एतराज़ नहीं है, परंतु मैं सत्य ही बोलूँगी। महाराज, आपके यहाँ तो परम विद्वान है और आशीगढ़ राजा पुरोहित विराजमान है। अगर मैं गलत बोलूँ तो आप अपने पूछ से पूछ लेना कि आपका कोई मुंह देख लेता है तो उसका पूरा दिन खराब जाता है कि नहीं, क्योंकि आप संतानहीन हैं, राजा हो, इसलिए मैंने आपको देख के अपना मुंह फेर लिया था। दोस्तों, राजा देववर्मा इस बात को सुनकर के बड़े अचंभित हुए और मन में विचार करने लगे कि यह स्तरीय तो बिल्कुल स्त्री तो बिल्कुल सही कह रही है, किसी नगर का राजा पुत्रहीन है तो वास्तव में यह बहुत ही दर्द भरी कथा है। और भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे देवी सत्यभामा, राजा ने उस झाड़ू वाली को उसके घर भेज दी और उस मन में विचार करने लगे कि अब तो मुझे भगवान शिव के यहाँ जाकर एक पुत्र की प्राप्ति करनी होगी। दोस्तों, ऐसा विचार करने के बाद अपने महल में आए और अपनी महारानी से कहने लगे कि हे रानी, आ, आप लोगों को हमारा मुंह देखने में बहुत तकलीफ होती है नगर वाले को, क्योंकि वह हम संतानहीन हैं, हमारी कोई संतान नहीं है, ना कोई वंश है, इसलिए भगवान शिव के दरबार में चलते हैं और भगवान भोलेनाथ से आराधना करेंगे कि हमें एक पुत्र प्रदान कर दें। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे देवी, यही विचार करके देवी वर्मा और रानी गायत्री देवी दोनों भगवान शिव के मंदिर में जाते हैं और वहां जाकर उन्होंने पुत्र प्राप्ति यज्ञ का आयोजन किया और अब राजा रानी के पुत्र प्राप्ति न कर प्राप्ति करने पर भी संतान उत्पन्न न हुई तो राजा का पुत्र प्राप्ति निष्फल हो गया, यज्ञ निष्फल हो गया। और यह जो यज्ञ करने वाला पंडित था वह भी यह जानकर बड़ा चिंतित हुआ कि आज तक मैंने जितने भी यज्ञ करवाए हैं कोई भी असफल नहीं हुआ है। लगता है महाराज का भाग्य ही खराब है, भाग्य में ही लिखा है कि इनकी कोई संतान ना होगी, तो मैं भी क्या कर सकता हूँ, अब यज्ञ सफल ही नहीं हुआ तो इसको कैसे किया जाए। कृष्ण जी कहते हैं कि हे सत्यभामा, राजा देव बड़ा ही धैर्यवान था, उस बात से राजा बिल्कुल भी विचलित नहीं हुआ। राजा बड़ा ही धैर्यवान और धैर्य धारण करने वाला था। उसने अपने मंत्री से बुला करके कहा कि मेरी अनुपस्थिति में राज्य का संचालन करो और मैं भगवान शिव की आराधना करूंगा। निश्चय करके राजा भगवान शिव के मंदिर में बैठकर उनकी तपस्या करने लगता है और उस तरह से धीरे धीरे तपस्या करते हुए राजा को एक साल गुजर जाते हैं और भगवान शिव भी सोचने लगते हैं कि अब इस भक्त के पास जाना पड़ेगा और जाना भी चाहिए। कुछ समय बाद भगवान शिव अपने नदी के साथ में राजा के सामने प्रकट होते हैं, नंदी जी के साथ, और कहते हैं कि राजा, मैं तुमसे अति प्रसन्न हूँ, वरदान मांगो, क्या वरदान मांगते हो? तो बोल वे बोले, राजा बोले कि हे प्रभु, आप तो सब चीज़ जानते हैं, अंतर्यामी हैं, सबकी मन के बात को जानते हैं कि कौन क्या चाहता है नहीं चाहता है। तो राजा ने बिना कहता है कि राजा की जैसे प्रभु जैसे हंस बिना सागर सुना है, कोयल बिना जैसे बात सुनी है, उसी प्रकार पुत्र बिना मेरा कुल सुना है।
और यह बात सुनकर भगवान शिव बोले कि हे राजन, वैसे तो तुम्हारे भाग्य में सातों जन्म तक कोई संतान नहीं है, लेकिन तुमने मेरी आराधना की है, इसलिए मैं तुम्हें एक पुत्र प्रदान कर रहा हूँ। लेकिन ध्यान रखना कि उस पुत्र की आयु मात्र पचास वर्ष, पच्चीस वर्ष ही होगी। पच्चीस वर्ष तक वह तुम्हें पुत्र का सुख देकर पुनः अपने स्थान को लौट जाएगी। राजा ने सोचा, चलो पच्चीस वर्ष तक ही सही, कम से कम संतान का तो होने का कलंक न होने का कलंक तो मिट जाएगा। राजा ने कहा कि जो भी प्रभु आप मुझे प्रदान कर दीजिएगा। दोस्तों, उसी समय भगवान भोले बाबा ने अपने एक गण को बुलाया और उसमें से कहा कि तुम जाओ और पच्चीस साल के लिए इस राजा के पुत्र के रूप में जन्म ले लो। और दोस्तों, राजा के मंदिर में से भगवान भोले बाबा का वरदान लेने के बाद वापस अपने महल में लौट जाते हैं और वह सूचना अपने राज्य पुरोहित महारानी को सुनाता है कि भगवान भोले बाबा ने मुझे मुझे वरदान दिया है कि मेरे घर में भी पुत्र की प्राप्ति हो जाएगी। जब इसके बाद श्री कृष्ण कहते हैं कि हे देवी सत्यभामा, अब धीरे धीरे समय व्यतीत होते गया और आगे बढ़ा और भोले बाबा के वरदान के अनुसार अनुसार रानी गायत्री देवी गर्भ धारण करती हैं और यह देखकर राजा के घर में खुशी के लहर दौड़ जाती है। राजा बहुत प्रसन्न होता है। इसके समय के अनुसार राजा भोले बाबा के उसी महान गार्ड ने राजा के पुत्र के रूप में जन्म ले लिया। यह देखकर राजा और रानी बड़े प्रसन्न हुए। संपूर्ण काशी नगरी में एक उत्सव मनाया गया कि महाराज के यहाँ पुत्र का जन्म हुआ है। संपूर्ण नगर में खुशियाँ मनाई गई। ब्राह्मण ने उस पुत्र के नाम रुद्र प्रताप रखा और धीरे धीरे अपना रुद्र प्रताप बड़ा होने लगा। राजकुमार रुद्र प्रताप अपने पिता की तरह बड़े ही धर्मात्मा और ईश्वर भक्त थे और प्रसाद में पराक्रमी भी थे। वह धीरे धीरे तेजी से बढ़ने लगा और धीरे धीरे समय भी, भी गुजरता गया। इस बात को राजा प्रसन्न रहता था कि क्योंकि उसके घर में एक पुत्र आ गया था जिससे वो लाड प्यार और लालन पालन में सब चीज़ भूल जाता था कि इस पुत्र की वो, लेकिन वह जानता था कि इस पुत्र की आयु पच्चीस वर्ष है और इसमें से उसकी अब पंद्रह वर्ष की आयु बीत चुकी है। तो उन्हीं दिनों की बात है कि एक दिन दूसरे नगर का राजा था, राजा सिंह, उसकी पुत्री थी वैदेही। वैदेही रूप और यौवन में इंद्र की अप्सराओं की तरह लगती थी। वह एक परम सुंदरी कन्या थी। वह कन्या भी बहुत बड़ी दान धर्म किया करती थी। बचपन से ही उसे अपने माँ बाप द्वारा धर्म करने पर के संस्कार मिले थे। वह प्रत्येक जीव पर दया रखती थी। सवेरे उठकर सबसे पहले पक्षियों को दाना चुगना आया करती चुगाया करती थी और अपने द्वार पर आए हुए किसी भी अतिथि और साधु संत को खाली हाथ नहीं लौटने देती थी। वह हर मुख को भोजन कराती थी। कन्या भी इधर धीरे धीरे हो जाती थी और महाराज तेज सिंह ने जब राजा देव वर्मा के पुत्र रुद्र प्रताप के बारे में सुना कि महादेव महाराज देव वर्मा का एक बड़ा धर्मात्मा और तेजस्वी पुत्र है, ऐसा विचार करके राजा देव तेज सिंह ने अपनी कन्या का रिश्ता राजा देव वर्मा के साथ भिजवाया, यहाँ भिजवाया। उधर राजा देव वर्मा ने मन में विचार किया कि मेरे पुत्र की आयु पच्चीस वर्ष है, इसका विवाह कर लेना चाहिए और इसके यहाँ कोई पुत्र पैदा हो जाएगा तो मेरा भी वंश आगे बढ़ जाएगा। दोनों दोस्तों, ऐसा सोच विचार कर राजा देव वर्मा ने अपने राजकुमार का रिश्ता तय कर लिया और कुछ समय बाद ही राजकुमारी वैदेही का राजकुमार रुद्र प्रताप के साथ विवाह हो गया। राजकुमारी वैदेही बहुत ही प्रति पतिव्रता स्त्री थी। उसके एक नियम यह भी था कि भोजन तब तक नहीं करती थी जब तक वह भूखे को भोजन नहीं करा देती थी। धीरे धीरे समय गुजरता गया। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे सत्यभामा, उधर राजा देव वर्मा को लगने लगा कि उसकी पुत्र की मृत्यु का समय नज़दीक आ रहा है। उसकी पच्चीस वर्ष की आयु पूरी होने वाली थी। राजा ने पहले ही से जानता था, क्योंकि भगवान भोले बाबा ने उसे सब कुछ बता दिया था। आपके पुत्र की आयु मात्र पच्चीस वर्ष होगी। राजा ने यह बात किसी को नहीं बताई थी। धीरे धीरे राजा की चिंता बढ़ती जा रही थी। जैसे जैसे राजकुमार की उम्र बढ़ रही थी, वैसे वैसे राजा की चिंता बढ़ रही थी। धीरे धीरे जब राजकुमार की आयु में मात्र चार दिन शेष रह गए थे, तब राजा सोचने लगा कि अब मैं क्या करूं, मेरा पुत्र तो चार दिन के बाद मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों, पुत्र मोह के कारण भगवान भोले बाबा के वरदान को भी राजा भूल जाता है और पुत्र की आस्ति होने की वजह से वह बीमार पड़ जाता है। वह पुत्र की मृत्यु के बाद सबको बताकर उन्हें भी चिंता में नहीं डालना चाहता था। अब तक राजा ने भोजन करना छोड़ दिया। इधर उधर वह दिन में आ गया। दिन की, की पुत्र की मृत्यु होने वाली थी, उस दिन राजा सुबह से ही भगवान भोले बाबा के ध्यान में डूब गया। कहने लगा कि हे प्रभु, पुत्र के जाने का दुख सहन करने की मुझमें शक्ति नहीं है और इसके लिए मुझे सहन शक्ति प्रदान करो। विधि के लिखे कोई तो टाल नहीं सकता है, जो होना है वह होकर ही रहेगा। उस राजा कुमार की जो नव विहिता पत्नी थी, वह प्रतिदिन भूखे को भोजन कराया करती थी, पक्षियों को दाना चुगाया करती थी। वह रोज की तरह उस दिन भी अपने पति धर्म और कर्म में लगी हुई थी। इधर यमलोक में यमराज ने देखा कि आज राजकुमार रुद्र प्रताप की मृत्यु का दिन है, तो यमराज ने तुरंत अपने दो दूतों को आदेश देते हुए कहा कि जाओ, अब से एक घंटे के बाद तुम्हें राजकुमार रुद्र प्रताप के प्राण इसके शरीर से हर लेने हैं और निकाल लेने हैं। राज को रुद्र प्रताप के प्राण तुम ऐसे ही निकल सकते हो, इसलिए तुम्हें एक सब के पास जाकर और राजकुमारी की मृत्यु के लिए प्रेरित करना होगा, क्योंकि उस राजकुमार की मृत्यु सर्प के डसने से ही होगी। कोई सपोर्ट से डस आएगा तभी हम उसके प्राण हर सकते हैं। यमराज ने अपने दोनों दूतों से कहा कि जाओ और शीघ्रता करो और एक घंटे के अंदर ही उसके प्राणों को लेकर के आना है। यमराज की आज्ञा पाते ही दो यमदूत राजकुमार रुद्र प्रताप के प्राण लेने के लिए चल दिए और उधर यमराज की माया से प्रेरित होकर एक पर मन में विचार करने लगा कि आज मुझे राजमहल में प्रवेश करना चाहिए और राजमहल में मुझे घूम कर देखना चाहिए। दोस्तों, आप तो वह घूमता घूमता चला जा रहा था और राजा के राजमहल में प्रवेश करने गया तो अब तो यमराज से प्रेरित था, इसलिए घूमता हुआ वह राजकुमार की बेड पर पहुंच जाता है, जहां राजकुमार सोता था। राजकुमार के बिस्तर के पास जाकर वह बैठ जाता है। यमराज के दोनों दूत राजमहल के द्वार पर खड़े हो जाते हैं और समय पूरा होने का इंतजार करने लगते हैं कि एक घंटे का समय कब होगा, कब यह नाग उस राजकुमार के दर्शाए, तब हम उसके प्राणों को लेकर यमलोक चले जाएंगे। दोस्तों, उस प्रकार यम के दूत विचार कर रहे थे, तभी वो क्या होता है कि किसी दूसरे एक, एक गांव में एक गरीब व्यक्ति रहता था। उसकी एक पुत्री थी। उस पुत्री का विवाह उन्होंने समय पर कर दिया, परंतु उस पुत्री का जो पति था वह बहुत मदिरा पीता था और जुआ खेलना, वेश्यागमन करना उसका काम था। इसलिए वह उस गरीब दंपति की पुत्री को हमेशा परेशान किया करता था।
उसको मारता पीटता था, उसे घर से निकालना चाहता था। उस दंपति, गरीब दंपति की पुत्री अपने वहाँ पति के साथ कुछ समय तक रहती थी। उसके बाद वह गर्भ धारण करती है और एक दिन वह अपने पति की मारपीट से तंग आकर अपने पिता के घर चले जाती है। उसे लड़की की पिता बूढ़ा हो चुका था, इसलिए उसे कोई कमाई नहीं हो पाती थी। वह बेचारा भी भीख मांगकर खाता था, भीख माँगता और तीनों प्राणियों को पेट पालन करता था। तब जब नौ माह का समय पूरा हो हुआ तो उसकी पुत्री ने एक पुत्र को जन्म दिया और पुत्र को जन्म देने के बाद उसे बहुत तेज भूख लग गई और भोजन की आवश्यकता पड़ी। और दोस्तों, क्योंकि आज जो प्रसव काल की भूख होती है वो बहुत तेज होती है। अब वह अपने पिता से भोजन मांगती है और बेचारा गरीब ब्राह्मण भोजन लेने के लिए आसपास के गांव में चला जाता है, लेकिन उसके रोज़ रोज़ मांगने के कारण उसको लोग भीख नहीं देते हैं और गरीबी का कोई खाने को भोजन नहीं देता है। उधर से लड़की की भूख उसे बेचैन करने करते रहती है। वो लड़की अपने पिता से कहने लगी कि पिताजी, मैं भूख के मारे मरे जा रही हूँ, बिना भोजन के तीन दिन हो चुके हैं और कुछ भीख भी नहीं मिल रहा है, तो मुझे खाने को दे दो, नहीं तो मैं और मेरे बच्चे को क्या खिलाऊंगी। तब तक वह बूढ़ा आदमी कहता है कि पुत्री, तुम इस वक्त पुत्र को मत खा खाना, मैं आज कोशिश करता हूँ कि मैं अभी भोजन मांगने के लिए कहीं जाता हूँ, अगर कहीं से कुछ मिल जाता है तो मैं तुम्हें लाकर दे दूँगा। आज मैं काशी नगर में जाऊँगा, वहाँ के राजा जो राजा हैं उनके द्वार पर जाकर उनसे कुछ मांगूंगा, यदि कुछ खाने को मिलता है तो मैं तुम्हें ला करके अवश्य दूंगा। दोस्तों, ऐसा विचार करके वह बूढ़ा पिता चल देता है और इधर राजकुमार धर्मपत्नी वैदेही वह रोजाना गरीबों को भोजन करवाती थी। उस दिन महाराज तो बीमार पड़े थे ही, क्योंकि पुत्र मोह के कारण, पुत्र की चिंता के कारण वह अपने कक्ष में पड़े हुए थे, इसलिए आज उन्होंने गरीबों को कोई भोजन नहीं कराया। परंतु उसने अपने पति के लिए जो भोजन बनाया था उसमें कई प्रकार के व्यंजनों थे और पकवानों के में सजाकर भोजन का थाल सजाकर उसने रख दिया था। उसके पति आएंगे तो वह उस भोजन को कर को करा देगी, लेकिन उसने में वह बूढ़ा आदमी उसके घर द्वार पर जा आ जाता है। और दोस्तों, इधर राजकुमार रुद्र प्रताप की पत्नी वैदेही को द्वार पर खड़ा वह दीनहीन वृद्ध आदमी दिखाई दे जाता है और उस बूढ़े को देख कर के उस दया आ जाती है कि बूढ़े आदमी ने अपनी तारीफ दिया तो कहने लगा कि बेटी, यदि मुझे इस समय कुछ भोजन मिल जाए तो तुम्हारा बड़ा एहसान होगा। रानी ने देखा कि यह कोई गरीब आदमी नहीं है और मुझसे भोजन मांग रहा है, यह भोजन तो मैंने अपने पति के लिए बनाया है, अगर कोई भोजन मैं इसे दे दूंगी तो मेरे पति क्या खाएगा खाएंगे। फिर उसने सोचा कि मेरे पति अभी अभी नहीं है, अभी भी नहीं है, वह अपने बीमार पिता के पास बैठे हैं, तब तक मैं यहाँ भोजन उससे बेचारे गरीब व्यक्ति को दे देती हूँ, मेरे पति आ जाएंगे तो मैं उनके लिए और भोजन तैयार कर दूंगी। इतना कहकर राजकुमारी वैदेही ने जो भोजन अपने पति के लिए बनाकर रखा था उन स्वादिष्ट व्यंजनों से सजी हुई थी थाली उस गरीब बूढ़े आदमी को दे दी और बूढ़ा आदमी ने भोजन को लेकर चला जाता है और वह बड़ी शीघ्र से चलता हुआ और भोजन को लेकर के अपने घर आ जाता है, क्योंकि उसकी पुत्री तीन दिनों से भूखी थी। और उधर क्या होता है, जो राजा के पुत्र था उसके पिता को देखभाल करने के बाद उसकी वैद्य की दिखाने के बाद राजा के कक्ष से निकलकर अपने कक्ष की ओर जाने लगता है। उसके महल के द्वार पर दो यमदूत खड़े थे और वह नाग उसको डसने के लिए उसको बिस्तर पर बैठा हुआ था। उधर उस वृद्ध ने वह भोजन ले जाकर उस अपनी पुत्री को दे दिया। दोस्तों, अब तक भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि देवी सत्यभामा उस समय जब जब सब अच्छा होता है तो सब ठीक होता है। आप ये ध्यान रखें कि किसी भी विपत्ति को टालने के लिए आपको एक संकेत मिलता है और यदि आप समय को पहचान गए और उस संकेत को समझ गए तो बड़े से बड़ी विपत्ति भी टाली जा सकती है। राजकुमार ने अपने कक्ष में जाने के लिए जब सीढ़ियों पर पैर रखा तो उसे छींक आ गई। उसका उधर उसका निर्धारित समय पूरा होने वाला था कि यम के दूत बड़े उतावले हो रहे थे कि एक घंटे का समय पूरा होने वाला है, उसमें भी कुछ क्षण बचे हुए हैं। साथ में साथ वह नाथ गुस्से में बैठा हुआ उसके आने का इंतजार कर रहा था कि वह राजकुमार आएगा और उसी मिलूंगा। उधर उस बूढ़े आदमी ने मुझसे भोजन ले जाकर अपनी बेटी को दे दिया और लड़की ने जब भोजन खाया तो पूछने लगी, पिताजी यह भोजन आपको किसने दिया है? लड़की के पिता ने कहा, पुत्री पुत्री या कहा महारानी ने दिया है। यहाँ के राजा की जो पुत्र वधू हैं उसने मुझ पर दया करके यह स्वादिष्ट भोजन मुझे दिया है। भोजन देखकर लड़की की आत्मा से दुआएं आने लगी। वह भगवान से प्रार्थना करने लगी कि हे भगवान, जिसने भी यह भोजन दिया है उसका सुहाग अमर हो जाए और वह सदैव सौभाग्यवती बनकर रहे। और जैसे ही वह उस भोजन को खाने वाला होता है, मुंह के अंदर ले जाती है, उसी समय उसकी आत्मा से आशीर्वाद निकलता है कि उसका पति अमर हो जाए। तो दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि सच्ची आत्मा से निकला हुआ आशीर्वाद जरूर फलित होता है। अब इधर लड़की का आशीर्वाद भगवान के पास जाता है, दोनों देवों के देव महादेव के पास पहुंचता है तो भगवान भोलेनाथ का सिंहासन हिल गया कि वह कि यह क्या हुआ, मेरे सिंहासन को क्यों हिल रहा है। भगवान भोले बाबा ने विचार करने लगे कि दुनिया में ऐसा क्या घटित होने वाला है कि उस तुरंत नारद मुनि को बुलाया और नारद से कहा कि देख हे नारद जी, देख करके आओ कि तीनों लोकों में क्या घटित होने वाला है। तब नारद जी सब समझ में आ गया। उन्होंने जा करके भगवान भोले बाबा से कहा कि हे प्रभु, एक विचित्र घटना घट रही है। राजा देव वर्मा के पुत्र की मृत्यु का समय आ गया है। यमदूत दरवाजे पर खड़े हैं, नाग उसके बिस्तर पर फन फैलाए बैठा है। राजकुमार सीढ़ियों पर चढ़कर उतरकर ऊपर जा रहा है। जैसे ही वह अपने बिस्तर पर जाकर बैठेगा, नाग उसे डस लेगा। और उधर उस समय बूढ़े आदमी की पुत्री राजकुमारी को आशीर्वाद दे रही है कि उसकी आत्मा से आशीर्वाद निकल रहा है कि उसका सौहार्द अमर हो जाए। भगवान, यह कैसा विचित्र संयोग है। एक तरफ पौत्र की मौत लेने को खड़ी है, एक तरफ आशीर्वाद उसकी लंबी उम्र की प्रार्थना कर रही है। तब दान की शक्ति और मौत में टक्कर हो गई और नारद बोले, प्रभु इसमें क्या होगा? भगवान भोले बाबा जी विधाता ने निश्चित कर दिया है, वही होगा, देखते रहिए।
सब अच्छा ही होगा। भगवान भोले बाबा वहाँ से अंदर ध्यान हो जाते हैं। उधर वह राजकुमार सीढ़ियों पर चढ़कर अपने पलंग की ओर बढ़ रहा है। यम के दूत की तैयारी में खड़े हैं कि देख रहे हैं कि अब हमारा काम बन गया। परंतु देखिए, होने का सहयोग लोग राजकुमार अपने बिस्तर पर जाकर बैठता है और उधर दान की शक्ति बीच में आकर खड़ी हो गई, जिसके कारण नाग बेहोश हो गया। उसने चला भी नहीं जा रहा था, इसमें आगे बढ़ने की शक्ति ही नहीं रह गई थी। सोचने लगा कि मैं तो इस राजकुमार को डसने आया था, परंतु मुझसे तो आप चला भी नहीं जा रहा है। यह सब क्या हो रहा है दोस्तों? यह सब उस आशीर्वाद का प्रभाव था, उस भूखी लड़की की दुआ का प्र, का प्रताप था। देवी सत्यभामा जब श्राप लग जाता है तो आशीर्वाद भी लगता है। राजकुमार और नाग के बीच में आशीर्वाद खड़ा होकर के आ गया। राजकुमारी का दान मृत्यु को आगे नहीं बढ़ने दे रहा था। यमदूत दान की शक्ति से कहने लगे कि तुम यहाँ से लौट जाओ, हमें हमारा काम करने दो, इसके प्राण लेकर जाएंगे। तो दान की शक्ति और उस लड़की को आशीर्वाद कहने लगा कि कभी भी ऐसा कभी भी नहीं होगा कि हमारे होते हुए तुम उसके प्राणों का हरण कर लो। दोस्तों, अब तो दोनों में बहस होने लगी और आरंभ हो गई कि उन युद्ध शुरू हो गया और दान की शक्ति ने उन यमदूतों को आगे बढ़ने से रोक दिया और यमदूत आगे नहीं बढ़ पाए और यम के दूत वापस हार कर यमलोक चले गए। और दूतों ने जा कर के यमराज से कहा कि महाराज, यह कैसी विडंबना है। महाराज ने कहा कि तुम लोग खाली कैसे आ गए? तुम्हें तो मैं राजकुमार दूत पर आपके प्राण लेने के लिए भेजा था। तभी यमदूत कहते हैं कि स्वामी, इसके प्राणों को लेने में दो बड़ी बाधाएं खड़ी हो गई और आगे हमारा कोई जोड़ नहीं चल पाया है। यमराज ने कहा कि ऐसी कौन सी बाधाएं हैं जो मृत्यु के मार्ग में रोड़ा बन रही है? दोनों यमदूतों ने बताया कि स्वामी, एक, एक तो दान की शक्ति है, दूसरी आशीर्वाद की शक्ति। और बात सुन और यह सब बात सुनकर यमराज बोलते हैं कि हे दूतों, लगता है प्राण लाते लाते तुम लोग बूढ़े हो जाओगे और मैं जाकर देखता हूँ कि कौन सी बाधा राजकुमार के प्राण लेने से रोकती है। दोस्तों, फिर श्री कृष्ण कहते हैं कि देवी सत्यभामा फिर यमराज जी धरती लोक पर स्वयं ही आते हैं और उधर भगवान भोले बाबा ने मन में सोचा कि अब मुझे इनसे समझौता करना होगा, यमराज इनसे जीत नहीं पाएंगे और यमराज अगर हार भी गए तो यह प्रकृति के नियमों का उल्लंघन होगा। यमराज जब वह उल्लंघन परिस्थिति में हुए तो भगवान भोले भोले नाथ प्रकट हो गए और यमराज ने भगवान भोले बाबा को देखा तो भगवान भोले बाबा को देख करके उनके चरणों में प्रणाम किया और भगवान यमराज से बोले कि यमराज, तुम नहीं जानते हो तुम्हारे विधान के अनुसार इसकी आयु पूर्ण हो चुकी है, परंतु आप मुझे यह बताइए कि क्या श्राप नहीं लगते? श्राप तो भी लग, लगते हैं, श्री हरि विष्णु का और ब्रह्मा अम्मा जी को भी झेलना पड़ता है। क्या आपने श्राप के कारण मृत्यु लोक में जन्म नहीं लिया था? बताओ, तुमने क्यों अवतार धारण किया था? यमराज कहने लगे कि हे भगवान, वह तो मुझे रैस के श्राप से मान रखा था, तो भगवान भोले बाबा की जब तक तुम एक श्राप का मान रख सकते हो तब तक उसी तरह से किसी का आत्मा से निकलने वाले आशीर्वाद का भी मान रख सकते हो, उससे आप निष्फल कर सकते हैं। तो यमराज भगवान ने भोले बाबा से बोले कि हे प्रभु, अब इसका उपाय आप ही कीजिए, मैं क्या कर सकता हूँ। तो हे भगवान भोले बाबा यमराज से बोले कि आप उस राजकुमारी की आयु 110 वर्ष कर दीजिए और 110 वर्ष के बाद इसको आप ले जाना। यह उस शक्ति आशीर्वाद के कारण और वरदान के कारण मृत्यु का योग नहीं है, इसलिए मृत्यु में मृत्यु के इस ने जीत लिया। दोनों भग, दोस्तों भगवान भोले बाबा के कहने पर यमराज ने प्रकृति के नियमों के परिवर्तन कर दिया और राजकुमार रुद्र प्रताप की आयु को बढ़ाकर 110 वर्ष कर दिया। इसके बाद यमराज यमलोक के वापस लौट गए और इधर राजकुमारी रुद्र प्रताप के आयु के 110 वर्ष थी हो जाती है। और दोनों भगवान श्री कृष्ण ने कहते हैं कि सत्यभामा इस प्रकार के एक भूखे को भोजन दान करने पर राजा के औलाद की औलाद पर आई मृत्यु भी टल गई है। इसलिए तो मनुष्य के अच्छे कर्म या दाव दया भाव दीनहीन की एक सेवा मृत्यु को भी टालने के में समर्थ रखती है। दोनों मनुष्यों को यह देखना है कि वह जिनको यह दान दे रहे हैं वह उस दान का पात्र है कि नहीं। दान पात्र के योग्य है होना भी चाहिए। यदि मनुष्य सुपात्र दान देते हैं तो उस दिन के समान मौत भी परा, भी पराजित हो जाती है। यदि कोई व्यक्ति किसी के सेवा करके और उसे कठिन समय में आकर के उसकी मदद करता है और यदि किसी के आशीर्वाद लेते हैं तो वह आशीर्वाद मृत्यु भी को भी टाल सकता है। दान की और आशीर्वाद की शक्ति बहुत बड़ी होती है, तब उस शक्ति से बड़े बड़े संकट भी टल जाते हैं। और दोस्तों, इस प्रकार के भगवान श्री कृष्ण ने देवी सत्यभामा को बताया कि वह कौन से दो पुरुष हैं और, और औलाद पर मृत्यु को भी टाल सकते हैं। और दोस्तों, आशा करते हैं कि आप लोगों को यह पता चल गया हो कि वह कौन सी दो बातें हैं जो औलाद पर आई मृत्यु को भी टलने में की शक्ति रखती है। दोस्तों, यह कथा आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को ज्ञान के हमारे channel Kiran Vlogs and Gyan की बातें को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, अगर आप भगवान श्री रामचंद्र के सच्चे भक्त हैं और भगवान श्री कृष्ण के भी सच्चे भक्त हैं तो कमेंट जरूर कीजिए, लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए और इसी तरह से हमारे वीडियो को देखते रहें, हमारे मोट-, में मोटिवेट करें। आइए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।